नेक्स्ट क्वेश्चन 2009 का सवाल है। Question says the electric field part of an electromagnetic wave in a medium is represented by E of x equal to zero, x component हमें 0 दिया हुआ है, E Y is equal to 2.5 newton per coulomb, cos of 2 pi into ten to the power six radian per metre into time. मेरे हिसाब से वैल्यू गलत है, रेडियन पर सेकंड होना चाहिए, but let's go with it, ये किताब में प्रिंटिंग मिस्टेक है। Minus pi into ten to the power minus two radian per second या पर रेडियन पर मीटर होना चाहिए into x, and E Z component is 0। अब हमें बताना है वेव के बारे में कि वेव कैसे ट्रेवल कर रही है। तो सवाल है the wave is option A है moving along x direction with frequency ten to the power six hertz and wavelength hundred metre, या फिर moving along plus x direction with frequency ten to the power six and wavelength two hundred metre, या फिर moving along minus x direction with frequency ten to the power six hertz and wavelength two hundred metre, या फिर moving along y direction with frequency two pi into ten to power six hertz and wavelength two hundred metre. Now सवाल आसान है, आपके वेव्स के और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के दोनों के कॉन्सेप्ट्स अगर क्लियर हैं तो बहुत आसान सवाल है। तो सबसे पहले तो इसकी वैल्यू लिखते हैं। हमें दिया हुआ है ई एक्स जो आपकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, एक्स कंपोनेंट उसका 0 है, ई वाई वो दिया है अपने को टू पॉइंट फाइव कॉस, उसके बाद दिया है two pi into ten to the power six, two pi into ten to the power six t minus k x, अच्छा के की वैल्यू दी हुई है अपने को, uh, ये है pi into ten to the power minus two, pi into ten to the power minus two x, ये आपकी वाई डायरेक्शन की वैल्यू है, और उसके अलावा ई जेड जो है वो आपको ज़ीरो दे रखा है। अब इस वेव के ऊपर हमें कमेंट करना है। तो सबसे पहली बात तो ये है कि ये जो वेव आपकी वाई डायरेक्शन में इसका इलेक्ट्रो, तो वेव अगर इधर जा रही है वाई डायरेक्शन में इसका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कंपोनेंट का इलेक्ट्रो वाला इलेक्ट्रिक फील्ड वाला कंपोनेंट वाई डायरेक्शन में है, और आपकी जो वेव अगर ऐसे जा रही है तो अगर वाई डायरेक्शन में कंपोनेंट है, सारी चीज़ें अगर हम पॉजिटिव माने तो ये वेव जो है, वेव की आपकी डायरेक्शन जो है वो या तो प्लस एक्स होएगी या फिर माइनस एक्स होएगी। उसके लिए हम इस वेव को कंपेयर करेंगे। ना वेव में हमने बात की हुई है कि अगर यहाँ पे omega t minus k x का फॉर्मेट है, हमने बात की है फंक्शन ऑफ वेव्स में बात होती है, function of a x plus b t का अगर कंपोनेंट है और ये दोनों अगर पॉजिटिव हैं या दोनों नेगेटिव हैं तो उस केस में आपकी नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में वेव जा रही है। इन दोनों के अगर अपोजिट साइन है तो आपकी वेव प्लस एक्स डायरेक्शन में जा रही है, तो आपकी वेव प्लस एक्स डायरेक्शन में जा रही है। इलेक्ट्रिक कंपोनेंट आपका वाई डायरेक्शन में, बट वेव आपकी पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में जा रही है। उसके बाद हमें फ्रीक्वेंसी और लैम्डा के ऊपर कमेंट करना है। सो नाउ ये जो कंपोनेंट है ये आपका है ओमेगा, और इसको हम लिख सकते हैं omega will be equal to two pi f, which implies आपकी फ्रीक्वेंसी जो है वो हो जाएगी टेन टू the power six, ये आपकी फ्रीक्वेंसी हो जाएगी।
सो ये आपकी फ्रीक्वेंसी आ गई। नाउ उसके बाद हमें कंपेयर यहाँ पे कमेंट करना है लैम्डा के ऊपर। तो नाउ ये जो आपका कंपोनेंट है ये आपका के है और के को हम लिखते हैं two pi by lambda, which implies आपका लैम्डा हो जाएगा टू पाई बाय के। इस के की वैल्यू यहाँ रख देंगे तो आ जाएगा two pi divided by pi multiplied by ten to the power minus two, pi cancel हो जाएगा, यानी कि आ जाएगा आपका टू हंड्रेड मीटर या आपकी ये ऊपर चला जाएगा, तो टू हंड्रेड मीटर आपकी लैम्डा हो गई। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि option number B would be the right answer.